तो आज हम हेल्दी और टेस्टी ब्रेड रोल फिंगर बनाकर तैयार करेंगे एकदम आसान तरीके से। आप अपने घर पे आसानी से ये नाश्ता बनाकर फटाफट खा सकते हैं। तो बिना किसी देरी के चलिए हम फटाफट बनाना शुरू कर देते हैं। तो नाश्ता बनाने के लिए मैंने यहाँ पे चार से पाँच ब्रेड लिया है। आप ज़्यादा कम भी ले सकते हैं। तो ब्रेड को फटाफट साइड में रखते हैं और इसका फटाफट मसाला तैयार कर लेते हैं। ब्रेड रोल फिंगर का मसाला तैयार करने के लिए मैंने यहाँ पे एक पैन लिया है। आप कढ़ाई पैन कोई भी चीज़ ले सकते हैं। उसमें एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल डाला है। आप अपने पसंद का तेल डाल सकते हैं। तो तेल हमारा बढ़िया से गर्म हो चुका है। अब हम सबसे पहले इसमें एक बड़ा साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ डाल देंगे। बस प्याज को थोड़ा सा मुलायम होने तक इसे भून लेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, बस थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। तो प्याज हमारा बढ़िया से हल्का सॉफ्ट हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा ग्रेट किया हुआ, तीन से चार हरी मिर्च बारीक कटी हुई और थोड़ी सी हरी धनिया की पत्ती। इसे भी चलाकर थोड़ा सा मुलायम कर लेंगे। तो सारी चीज़ें हल्की सी मुलायम और सॉफ्ट हो गई है। अब हम इसमें एक कटोरी स्वीट कॉर्न डालेंगे। आप थोड़ा सा इसमें शिमला या गाजर अपने मनपसंद की सब्ज़ी भी डाल सकते हैं और ये आपका कड़क वाला हो तो उसे बॉयल करके डालें। अब थोड़ा सा इसे चलाकर बढ़िया से फ्राई कर लेंगे। तो स्वीट कॉर्न भी बढ़िया से मुलायम हो गया है अच्छे से। ये बहुत नरम वाला था इसलिए बहुत जल्दी सॉफ्ट हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे चार उबला हुआ आलू ग्रेट किया हुआ, कद्दूकस कर लें या मैश कर लें और बढ़िया से इसमें डाल दें। तो आलू को डालने के बाद बढ़िया से सारी चीज़ों आलू के साथ में मिला लें, अच्छे से सारी चीज़ें मिलजुल जाएं एक साथ। आलू के साथ सारी चीज़ें बढ़िया से मिलजुल गई हैं। अब हम इसमें कुछ मसाला डालेंगे। तो आधा छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर डाल देंगे, आधा छोटी चम्मच गरम मसाला और ज़्यादा मसाला हम इसमें कुछ नहीं डालेंगे। आप अपने मनपसंद का और मसाला भी ले सकते हैं। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, आधा छोटी चम्मच। आप अपने हिसाब से नमक कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसे बढ़िया से चला के अच्छे से भून लेंगे आलू को। तो आलू हमारी बढ़िया से फ्राई हो चुकी है। अब थोड़ा सा हम इसमें डाल देंगे कसूरी मेथी हाथों से क्रश करके। आप इसमें मोजरेला चीज़ भी डाल सकते हैं तो और अच्छा आपका नाश्ता बनकर तैयार होगा। अब थोड़ा सा हम इसमें ओरिगेनो डाल देंगे, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और अच्छे से सारी चीज़ों को मिलाकर फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे रख देंगे ठंडा होने के लिए। तब तक हम अपना दूसरा प्रोसेस कर लेंगे।
तो अब हम ब्रेड को एक बोल में अच्छे से इसे तोड़ तोड़ के सारे ब्रेड को डाल देंगे। तो सारे ब्रेड को तोड़ के मैंने रख लिया है। अब इसमें चार से पाँच चम्मच दूध डाल के और दो मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। आप चाहें तो इसे पानी से भी तैयार कर सकते हैं। तो दूध को डाले हुए लगभग दो मिनट हो गया है। अब आप देख सकते हैं बढ़िया से ब्रेड मुलायम हो गया है और फूल गया है। तो इसे बढ़िया से एक डो तैयार कर लेते हैं। अगर आपको ब्रेड थोड़ा सा गीला लगे तो आप उसमें ब्रेड डाल लें और बहुत ज़्यादा हार्ड रहे तो आप एक दो चम्मच और दूध या पानी डाल के बढ़िया से बराबर कर लें। तो ब्रेड का डो हमारा बढ़िया से तैयार हो गया है। बहुत ज़्यादा इसे मुलायम भी नहीं रखना है और बहुत ज़्यादा सख्त भी ना रहे। थोड़ा सा मुलायम लग रहा था तो मैंने एक ब्रेड इसमें और तोड़ के डाल दिया है और बढ़िया से डो तैयार हो गया है। तो इधर आलू का मसाला भी बढ़िया से ठंडा हो चुका है। अब इसमें ब्रेड डालेंगे और आलू के साथ बढ़िया से मिला लेंगे हाथ से। तो बढ़िया से ब्रेड मसाला हमारा तैयार हो गया है। अब हाथों में थोड़ा सा तेल लगाएंगे और थोड़ा-थोड़ा इसमें से मिश्रण लेंगे। इस तरीके से लेके पहले हाथों पे गोल कर लें। तो हाथों पे रख के पहले गोल करें और फिर बाद में इसे इस तरीके से बढ़िया से लंबा कर लें। छोटा बड़ा आप अपने पसंद से थोड़ा बना सकते हैं और इसे लंबा करके फिर इस तरीके से दोनों साइड बढ़िया से थोड़ा थोड़ा प्रेस कर दें और बढ़िया से बनकर तैयार हो गया है। तो एक एक करके हम बना के सारे ब्रेड रोल को प्लेट में रख लेंगे। तो हमारे सारे ब्रेड रोल बनके बढ़िया से तैयार हो गए हैं। आप चाहें तो इसमें कुछ भी नहीं डालेंगे, सिर्फ आलू मसाला बढ़िया से तैयार कर ले तो ये बहुत बढ़िया चटपटा बनेंगे। और मेरे तरीके से एक बार आप ज़रूर बना के ट्राई करना। तो अब हम लेंगे तीन चम्मच मैदा थोड़े बड़े बर्तन में। आप चाहें तो चावल का आटा भी ले सकते हैं। अब इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे और नमक को मैदे के साथ थोड़ा मिला लेंगे। तो अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका पतला घोल तैयार करेंगे। आप चाहें तो अरारोट से ये घोल तैयार कर सकते हैं। तो मैदे का घोल हमारा बढ़िया से तैयार हो गया है, इसमें लम्स नहीं रहना चाहिए। अब हम एक एक करके ब्रेड रोल को इसमें डिप करेंगे इस तरीके से और इसमें से निकाल के पिसे हुए ब्रेड में इसे अच्छे से कोट कर लेंगे। तो इसे बढ़िया से कोट करके और इस तरीके से निकाल के दूसरे प्लेट में रखेंगे। तो सारे ब्रेड रोल को इसी तरीके से डिप करेंगे और बढ़िया से ब्रेड में कोट करेंगे। तो हमारे सारे ब्रेड रोल कोट होके बढ़िया से तैयार हो चुके हैं। अब आप चाहें इन्हें पाँच मिनट के बाद भी तल सकते हैं, अच्छे से सेट हो जाए। आप चाहें तो फ्रीजर में इन्हें कई दिन स्टोर करके रख सकते हैं और जब खाना हो तब आप गर्मा-गर्म तलें और खाएं। तो चलिए फटाफट हम इन्हें तल लेते हैं। गैस जला के कढ़ाई को मैंने रख दिया था और तेल भी डाल दिया था। अच्छे से तेल हमारा गरम है, बहुत ज़्यादा गरम नहीं होना चाहिए।
अब एक एक करके हम ब्रेड रोल फिंगर को आराम से डालेंगे और उतना ही हमें डालना है जितना तेल में एडजस्ट हो पाए। तो ब्रेड रोल को डाले हुए लगभग एक से दो मिनट हो गए हैं। अब आप देख सकते हैं धीरे धीरे ऊपर आ रहे हैं। तो एक एक करके हमें इस साइड से उस साइड कर देना है और बढ़िया से क्रिस्पी होने तक सारे ब्रेड रोल को बढ़िया से तल लेना है। तो ब्रेड रोल को डाले हुए तीन से चार मिनट हो गए हैं। अब आप देख सकते हैं कलर बढ़िया से आ गया है। तो सारे ब्रेड रोल को हम अब अच्छे से बाहर निकाल लेंगे और बाकी का बचा हुआ इसी तरीके से बढ़िया से गोल्डन ब्राउन कलर का तल के रखेंगे। तो हमारा गर्मा गर्म नाश्ता बनकर तैयार है। बिना फटे हुए ब्रेड रोल बनके अच्छे से तैयार हो गए हैं। मेरे तरीके से आप बनाएंगे तो आपका इसी तरीके का बनकर तैयार होगा। तो आज की हमारे ब्रेड रोल की रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। जय श्री श्याम।